तो ये क्वेश्चन देखिए, find the largest number which exactly divide 218 and 1245 leaving remainder 4 and 3। मतलब 280 और 1245 को डिवाइड करने पर हमारा जो 280 के केस में रिमाइंडर बच रहा है वो 4 बच रहा है और 1245 के केस में जो रिमाइंडर बच रहा है वो 3 बच रहा है। तो ऐसा कौन सा नंबर होगा? तो मान लीजिए कि x ऐसा नंबर है जो 280 को डिवाइड करने पर 4 रिमाइंडर बचता है और x से 1245 को डिवाइड करने पर 3 बचता है, तो x हमें निकालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, तो 280 केस में कितना रिमाइंडर बच रहा है, 4, तो हम 4 को माइनस कर देंगे यानी कि 276 और 1245 के केस में 3 बच रहा है तो हम 3 को माइनस कर देंगे यानी 1242। यानी कि इससे इसका मतलब ये हुआ कि जब हम x से 276 और 1242 को डिवाइड देंगे तो हमारा रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचेगा। तो देखिए हमें x निकालना है, इन दोनों को डिवाइड करने पर कोई रिमाइंडर बच नहीं बच रहा है, तो हम 276 और 1242 का क्या ले लेंगे, एच सी एफ। तो एच सी एफ निकालने के लिए 276 का फैक्टर कर देंगे, तो ये हमारा फैक्टर आ गया 276 का। फिर 1242 का फैक्टर करेंगे तो ये हमारा फैक्टर आ गया 1242 का। फिर दोनों में कॉमन लेंगे तो ये हमारा 2, 3 और 23 कॉमन आ गया, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 138 आ जाएगा। यानी 138 ऐसा नंबर है जिससे कि हम 276 और 1242 को डिवाइड दें तो कोई रिमाइंडर नहीं बचेगा। लेकिन हम जब 280 और 1245 डिवाइड देंगे तो हमारा 4 और 3 रिमाइंडर बच जाएगा, यानी कि हमारा जो रिक्वायर्ड नंबर आ गया 130।